सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पाकिस्तान सुपर लीग के आज के मुकाबले की, जो कि होने वाला है इस्लामाबाद वर्सेस मुल्तान सुल्तान के बीच में। दोस्तों कंफर्म विनिंग टीम मैं आपके लिए लेके आया हूं। दोस्तों ये जो टीम आपको डिस्प्ले पर दिख रहा होगा ये हेड टू हेड टीम है। आप इस टीम के साथ स्मॉल लीग में करीबन 10 मेंबर के साथ खेल सकते हो और अगर आप हेड टू हेड यानी कि 2 मेंबर और 3 मेंबर के लिए खेलोगे तो आप 100% जीतोगे। बस शर्त एक ही है कि टॉस के बाद कोई प्लेयर में चेंज नहीं होनी चाहिए। अगर चेंज होती है तो हमारा टेलीग्राम चैनल है जिस पे आप ज्वाइन करके उसको अपडेट करके भी अर्निंग कर सकते हो। सो चलो बात करते हैं आज के मैच की इन्फॉर्मेशन की। और जिन लोगों के पास टाइम नहीं है वो इस टीम को कॉपी कर लो। कैप्टन रिजा हेंड्रिक है, वाइस कैप्टन आगा सलमान है। सो इस टीम को आप कॉपी कर लो और इस टीम के साथ आप जिस भी प्लेटफॉर्म पे खेलते हो उस प्लेटफॉर्म पे आप टीम एडिट करके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। सो चलो बात करते हैं हर एक इन्फॉर्मेशन की। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे pitch report, team report, match report, match analyse and छोटी मोटी सारी इन्फॉर्मेशन जिससे आपको एक विनिंग टीम बनाने में हेल्प मिलेगी। तो चलो शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम लोग प्लेइंग 11 देखते हैं, देन उसके बाद बाकी सारी एक विनिंग इन्फॉर्मेशन देखेंगे जिससे आपको एक विनिंग टीम बनाने में हेल्प मिले। तो यहाँ पे अगर बात किया जाए playing 11 of Islamabad, so Islamabad में अगर आप देखोगे तो कोलिन मुरलो अच्छे फॉर्म में है और अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं, जो कि ओपनिंग करेंगे एलेक्स हेल के साथ। आगा सलमान हो जाते हैं और रनर की भूमिका निभाएंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। देन यहाँ पे शादाब खान हो जाएंगे, आजम खान विकेट कीपिंग कर रहे हैं, हैदर अली, फ़हीम अशरफ जो कि ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हैं, इमाद वासिम को भी बैटिंग आती है और बॉलिंग तो ये अच्छा करते ही हैं, मैथ्यू फोर्ड्स हो जाते हैं, then Hunain Shah and T S Mill. So ये हो जाती है हमारी इस्लामाबाद की प्लेइंग 11। अगर आप इस्लामाबाद की अगर आप देखते हो कि इनका लास्ट परफॉर्मेंस कैसा रहा है तो 5 में से 3 मुकाबला जीती है, 2 मुकाबला हारी है और लास्ट मैच जीत के आ रही है। सो इनका मनोबल तो बढ़ा होगा ही एंड फॉर्म में भी अच्छी है। सो आज के मैच में आपको एलेक्स हेल एंड आगा सलमान ये दोनों एक अच्छे परफॉर्मेंस कर सकते हैं। देन कुछ ऑप्शन बेंच में भी है जो कि अगर इनको किसी कारणवश पिक किया जाता है तो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छे दावेदार हो सकते हैं। सपोज that मैं आपको 1 2 3 गिना देता हूँ। फर्स्टली तो हो जाते हैं शादाब खान, जो कि अगर खेलते हैं तो फिर अच्छे परफॉर्मेंस कर सकते हैं। एंड uh, उसके बाद हो जाते हैं जोनाथन कॉक्स, जो कि एक अटैकिंग प्लेयर है और बहुत अच्छे खेलते हैं। मार्टिन गुप्टिल अगर खेलेंगे तो ओपनिंग करेंगे, लेकिन इसका कोई पॉसिबल नहीं है। सो, ये कुछ पॉसिबिलिटीज हो जाती है। यहीं पर अगर बात करते हैं मुल्तान सुल्तान की, तो मुल्तान सुल्तान की प्लेइंग 11 थोड़ी सी अलग है। देन मोहम्मद रिजवान यहाँ पे ओपनिंग करेंगे और आपको तो पता ही है इनका क्या गजब की बैटिंग रहती है। रिजा हेंड्रिक और राउंडर की भूमिका निभाते हैं, ओपनिंग करते हैं एंड बॉलिंग भी स्पिन कर लेते हैं। बॉलिंग की बात हम लोग आगे करेंगे पिच रिपोर्ट देखने के बाद, बट उससे पहले डेविड मलान हो जाते हैं, तैयब ताहिर, खुशदिल शाह जो कि एक अच्छे बॉलर और बैट्समैन दोनों हैं, इम्तियाज अहमद जो कि एक अच्छे और बैट्समैन और बॉलर अच्छे हैं, बट इनको बहुत ही लिमिटेड ओवर में बॉल मिलती है। क्रिस जॉर्डन प्रॉपर बॉलर है, लेकिन पिछले कुछ टाइम से ये बैटिंग भी अच्छा कर रहा है। डेविड बिल्ली की बैटिंग लाइनअप बहुत अच्छी है, इनको बैटिंग करना बहुत अच्छे से आता है, लेकिन नीचे भेजा जाता है जिसकी वजह से इनकी उतनी अच्छी बैटिंग हो नहीं पाती है। बट अगर इनके लक चमकता है तो आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं इन ग्रैंड लीग। उस्मान मीर, इब्राहिम और मोहम्मद अली। एंड, uh, यहाँ पे देखोगे तो हमारे पास बेंच में अच्छे ऑप्शन है, जैसे कि जोनाथन चार्ल्स, जो अगर चल जाएंगे तो आपको इकलौता फोर देते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर जिनको खिलाया जाएगा तो मैं टॉस के बाद तो आपको इन्फॉर्मेशन दे ही दूंगा। बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, बट उससे पहले देख लो Multan Sultans जो है आपको पाँच में से तीन मैच जीती है, लास्ट मैच हार के आ रही है, बट तीन मैच ये भी जीती है। ये चीज़ का आपको, आपको ध्यान रखना है। लास्ट मैच हारी है सो इनका मनोबल थोड़ा सा नीचे होगा, लेकिन कोशिश करेगी आज का मुकाबला भी जीतने को। यहीं पे पिच रिपोर्ट की बात की जाए दोस्तों तो पिच की अगर आप देखोगे, the pitch is Rawalpindi is expected to favour batter with the ting as assistance for the pacer, making chasing the prefer option for the team. So यहाँ पे आपको साफ में समझ में आता है कि ये रावलपिंडी का जो पिच है वो बैटिंग फ्रेंडली पिच है और ये पाकिस्तान में, पाकिस्तान सुपर लीग है तो पाकिस्तान में ही हो रही है। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, पेसर को ये पिच थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट करती है, यानी कि सत्तर परसेंट पेसर को सपोर्ट करती है। बारिश की कोई संभावना नहीं है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एवरेज स्कोर इस पिच का वैसे तो पिछले ऑल टाइम एवरेज स्कोर एक सौ सत्तर का है, यानी कि ऑल टाइम यानी कि जब तक मैच हो रही है पीएसएल का तो ऑल टाइम इस पिच पे एक सौ सत्तर के आसपास लगता है। बट अगर हम पिछला पांच मुकाबला अगर हम निकाल के देखते हैं तो उसमें एक सौ वन फिफ्टी सेवन यानी कि एक सौ संतावन के आसपास इस पिच पे रन लग जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ये बॉलर को सपोर्ट एक्स्ट्रा कर रही है पिछले पांच मुकाबले से। स्पिनर को थोड़ा कम सपोर्ट करती है तीस परसेंट। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि पिछले पांच मुकाबले में करीबन छियासठ विकेट गिरे हैं, जिसमें से पेसर को छियालीस यानी कि पचास में मात्र चार कम, ठीक है, और स्पिनर को मात्र बीस। दोस्तों इसको मैं कहूँगा अगर आप पिछला पांच मुकाबले के रिकॉर्ड निकालते हो ना तो इसको पच्चीस से कम से कम तीस से करीबन बीस या पच्चीस परसेंट कर दिया जाए। क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे तो पिछले पांच मुकाबले का रिकॉर्ड बहुत ही खराब है। क्योंकि अगर हम रिपोर्ट देखेंगे तो पिछले कुछ मैच के देखेंगे ना, ऑल टाइम देख के क्या फायदा, आपको तो पता है पिच हमेशा चेंज होती है, बनती रहती है, एक, एक ही पिच पे तीन तीन टाइप के पिच होते हैं। सो हम नाम से अंदाज़ा नहीं लगा सकते, हम अंदाज़ा लगाएंगे किससे कि आपको कौन सा पिच पे मैच हो रही है पिछले कुछ टाइम से। जैसे कि आपको पता होगा हर स्टेडियम में कम से कम तीन पिच होते हैं, एक दो तीन, और ये किसी को नहीं पता होता है कि किस पे मैच होने वाली होती है। वैसे एक पे प्रैक्टिस होता है तो ऑलमोस्ट लोगों को पता चलता है कि बाकी किस पे पिच हो, मैच होगी, ठीक है। सो ये सब बात ज्ञान की बात हम लोग कभी और करेंगे। बट इन दोनों के बीच में हेड टू हेड मुकाबले भी तो देख लो कि हेड टू हेड मुकाबला इन दोनों के बीच में होता है तो ज़्यादातर मुकाबला कौन जीतता है। इस्लामाबाद और मुल्तान बारह मुकाबले हुए हैं पिछले पाँच साल में, जिसमें से आठ मुकाबला मुल्तान ने जीता है और इस्लामाबाद ने चार। तो हेड टू हेड के रिकॉर्ड के हिसाब से इस्लामाबाद फेवरेट टीम आज की रहने वाली है। सो, बात करते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई। अब बात करते हैं हम लोग एक विनिंग टीम की। टीम तो मैंने वैसे आपको पहले ही दिखाया था, बट अच्छे से चेकआउट कर लेते हैं जिससे आपको भी कोई दिक्कत ना हो।
सो, यहाँ पे अगर आप देख सकते हो तो मैं इसको एडिट करके आपको अच्छे से दिखाता हूँ। सबसे पहले तो देखो ये माई फैब इलेवन है और मैं इसी में खेलता हूँ। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड uh, अगर आप इसमें ज्वाइन करते हो तो ध्यान रखना कि पीजीआर Refer Code यूज करना, जिससे आपको करीबन सौ रुपये का बोनस मिलेगा। And bonus usable league, Ajinkya Rahane का सपोर्ट, के के आर ब्रांड एम्बेसडर है इस एप्लीकेशन के, ऑफिशियल मर्चेंडाइज है। एंड इसमें आप यस नो करके भी खेल सकते हो कि कौन सा टीम टॉस जीतेगी, मैच जीतेगी, ओपिनियन करके भी खेल सकते हो। ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, वॉलीबॉल है, क्रिकेट मैच है, बहुत सारे गेम आप इसमें खेल के अर्निंग कर सकते हो, ठीक है। सो एंड पिक लीग भी है, तो बहुत सारे लीग्स है, आप ये सब खेल के इसमें अर्निंग कर सकते हो। बट फाइनली हम लोग बात करते हैं टीम की। सो टीम तो मैंने आपको दिखाया था, बट फिर भी एक राउंड और देख लो। एंड ट्रेडिंग के लिए आप यहाँ से सिंपली ट्रेडिंग पे क्लिक करके भी यहाँ से भी आप इसमें खेल सकते हो। देन ट्रेडिंग यानी कि क्रिकेट मैच में prediction, who will win the match, match कौन सा टीम जीतेगी, टॉस कौन सा टीम जीतेगी, यही सब, जिसमें आपको ज़्यादा कुछ सोचना नहीं पड़ता, लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा उसमें रहती है, ऑलमोस्ट लोग हारते ही हैं, तो ज़्यादा इसमें ही ध्यान लगाओ। रिजवान को मैंने एज ए विकेट कीपर के तौर पर लिया है। दोस्तों हमारे पास ऑप्शन में एक और बंदा है जिसका नाम अता पता कुछ हमें नहीं पता, तो इनको छोड़ देते हैं। बैटिंग की बात करते हैं तो रिजा हेंड्रिक और कोलिन मुंडो हो जाते हैं। दोस्तों बेस्ट ऑफ बेस्ट ऑप्शन है ये दोनों, ठीक है। एंड, uh, यहाँ पे एक मैंने डेविड मलान की बात की थी, अगर वो खेलेंगे तो। और ऑनर की बात करते हैं तो शादाब खान, आगा सलमान, क्रिस जॉर्डन एंड फ़हीम अशरफ। दोस्तों यहाँ पे देखोगे ना तो पिछले कुछ टाइम को अगर आप छोड़ दोगे एक साल को, तो क्रिस जॉर्डन प्रॉपर बॉलर है, अब मैच में अच्छा बैटिंग कर रहे हैं, लेकिन एंड प्रॉपर बॉलर है ये। फ़हीम अशरफ भी प्रॉपर बॉलर है, बट पिछले कुछ टाइम से अच्छा बैटिंग कर रहे हैं, सो हम इनको लेंगे। बॉलर की बात की जाए तो उस्मान मील, मोहम्मद अली, टाइम मिल और डेविड बिली। दोस्तों मैंने आपको कहा था कि पिच जो है वो पेसर को सपोर्ट करती है, तो जितना ज़्यादा हो सके आप आज के मुकाबले में पेसर करो। जैसे कि जॉर्डन बेहतरीन पेसर है एंड फ़हीम अशरफ बेहतरीन पेसर है, सो इनको आप अपने टीम में लो। अ, शादाब खान भी आई थिंक पेस कराते हैं। देन इनके अलावा हमारे पास डेविड विली भी एक अच्छे पेसर, टाइम मिल्स भी एक अच्छे पेसर, मतलब कि हमने ऑलमोस्ट पेसर को लिया है। कुछ स्पिनर भी होने चाहिए क्योंकि कभी-कभी स्पिनर को भी विकेट मिल जाती है। कैप्टन तो आपको पता ही है, आगा सलमान या फिर रिजा हेंड्रिक को ले लो, वाइस कैप्टन आगा सलमान या फिर रिजा हेंड्रिक। सो ये दो हमारी टीम आती है। वैसे बहुत से लोग इनके साथ जाएंगे एज अ कैप्टन, बट आप सबके साथ जाओगे तो हर आप भी पिस जाओगे उन लोगों के साथ, ठीक है, और आपकी टीम मर जाएगी। तो Reeza Hendricks as a captain, vice captain Agha Salman, या फिर Agha Salman as a captain, या फिर आप ऐसे कर सकते हो। सो ये मेरी टीम, टीम प्रीव्यू भी देख सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।